डियर स्टूडेंट्स, तो Raman Spectroscopy में हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर है that is pure rotational Raman spectrum. अब देखिए इसमें हमें क्या करना है, अ, Raman Spectrum को स्टडी करेंगे जब हम रोटेशनल लेवल्स की बात करेंगे, यानी कि हम इसमें ये देख रहे हैं कि जब हमारा मॉलिक्यूल रोटेट कर रहा है, यानी मॉलिक्यूल में रोटेशन हो रही है, तो उसमें क्या-क्या, इसमें सिलेक्शन रूल सबसे पहले देख लेते हैं। तो जो, अ, selection rules for pure rotational Raman spectrum of diatomic molecule are, ये सामने दे रखा है delta J is equal to zero और प्लस माइनस टू। देखिए अगर आपको ध्यान हो, हमने जब रोटेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी शुरू की थी तो रोटेशनल लेवल्स उसमें निकाले थे, जैसे यहाँ पर, और रोटेशनल क्वांटम नंबर के बारे में बात की थी और रोटेशनल एनर्जी लेवल्स थे, उन एनर्जी लेवल्स के बारे में बात की थी। जैसे ये नीचे का लेवल है J is equal to zero, ये ऊपर है J is equal to one, J is equal to two, फिर J is equal to three. तो J था यहाँ पर रोटेशनल क्वांटम नंबर, और J is equal to zero या वन टू थ्री, J की वैल्यू रखकर हम इस एनर्जी लेवल की, अ, अ, वैल्यू निकाल पा रहे थे, मतलब उसकी कितनी एनर्जी है वो हम निकाल पा रहे थे। और हमारे पास फॉर्मूला क्या था, हमारे पास फॉर्मूला था ये कि B J J plus one. तो इसमें हम अगर J is equal to zero रखेंगे तो हमें लोअर लेवल की एनर्जी की वैल्यू मालूम पड़ जाएगी, और अगर हम J is equal to one रखेंगे तो उससे हायर लेवल की मालूम पड़ेगी, फिर J is equal to two रखेंगे तो ये टू वाले लेवल की एनर्जी हमें मालूम पड़ जाएगी। तो ये सब कुछ हमने वहाँ पर स्टडी किया था, तो बस उसी का हम यहाँ पर यूज़ करेंगे और उसकी हेल्प से देखेंगे कि हमारा प्योर रोटेशनल Raman Spectrum कैसे निकल के आता है। तो इसमें नेक्स्ट लिखा हुआ है कि selection rule delta J is equal to zero corresponds to Rayleigh scattering. तो delta J is equal to zero का मतलब हुआ कि J की वैल्यू में कोई चेंज नहीं हुआ है। देखिए यहाँ मैंने आपको पहले भी कई बार बताया कि जो डेल्टा का मतलब होता है वो होता है चेंज, और किस में चेंज, जो भी उसके आगे चीज़ लिखी हुई है, जो भी सिंबल बना हुआ है, बस उसमें चेंज, यानी J की वैल्यू में चेंज। और यहाँ पर J की वैल्यू में कहीं कोई चेंज नहीं हो रहा है। इससे हमें ये मालूम पड़ा कि अगर हमारा जो मॉलिक्यूल था, सपोज वो ज़ीरो, यहाँ पर J is equal to zero में था और उस पर कोई रेडिएशन डाला गया, तो Raman Spectroscopy में क्या था कि इसने इस एब्जॉ-, अ, जो ये जो लाइट इस पर डाली गई, मॉलिक्यूल क्या करा, इस लाइट को लेकर ये जो है ऊपर किसी वर्चुअल लेवल में चला गया और फिर वहाँ से वापस तुरंत ही आ गया, क्योंकि वर्चुअल लेवल हमारे जो लेवल्स होते हैं वो काफ़ी अनस्टेबल लेवल्स होते हैं। तो वहाँ से तुरंत ये वापस आया और जब ये वापस आया तो ये J is equal to zero में ही वापस आया। तो इसका मतलब इनिशियली मॉलिक्यूल J में था और फाइनली भी मॉलिक्यूल J में ही रहा, मतलब J is equal to zero में ही रहा, इनिशियली भी J is equal to zero में था और फाइनल भी J is equal to zero में रहा। तो J की वैल्यू में तो कोई चेंज आया ही नहीं। डेल्टा J का मतलब होता है कि J final में से हम J इनिशियल को माइनस करें, तो फाइनल भी ज़ीरो ही था और इनिशियल भी ज़ीरो ही था, तो हमारा जो था डेल्टा मतलब J की वैल्यू में कहीं कोई चेंज नहीं हुआ, और यही हमें रेले स्कैटरिंग के बारे में बताता है। कैसे बता रहा है वो अभी हम आगे भी देख लेंगे। Whereas selection rule delta J is equal to plus minus two give rise to Raman lines. तो J is equal to जो डेल्टा की वैल्यू में प्लस माइनस टू का चेंज होगा उसकी हेल्प से हमें रमन लाइंस मिलेगी। देखिए सबसे पहले मैं थोड़ा सा एक बार रिवाइज कर लेते हैं इसको कि हमने क्वांटम थ्योरी जो प-, स्टडी की थी उसमें हमने क्या पढ़ा था।
देखिए हमारा जो Raman Spectroscopy स्टार्ट हुआ, सीधा हमारे पास था एक मॉलिक्यूल, ठीक है, मॉलिक्यूल पर एक लाइट हमने डाली, उसकी एनर्जी सपोज हमने एच न्यू ले ली, इस मॉलिक्यूल से लाइट टकराई और एक तो ये रीज़न, मतलब एक तो ये इंसिडेंट कह लीजिए हुआ कि दोनों के बीच में एनर्जी का कोई लेन देन नहीं हुआ, ना तो मॉलिक्यूल ने अपनी एनर्जी इसको दी, ना मॉलिक्यूल ने इससे एनर्जी ली, यानी लाइट और मॉलिक्यूल के बीच में कहीं कोई एनर्जी का आदान प्रदान नहीं हुआ। तो इसका मतलब ये एक इलास्टिक कोलिजन था। तो जब ये मॉलिक्यूल और इनके बीच में, लाइट के बीच में कोई एनर्जी का एक्सचेंज नहीं होता, तो जो लाइट इससे टकराती है वो एज इट इज़ निकल जाती है। तो अगर हम उस, ये तो हमारा शुरू में जो हमने लिया वो था हमारा इंसिडेंट लाइट, ठीक है, या इंसिडेंट रेडिएशन, और जो फाइनली इससे एमिटेड हुआ तो उसको हम बोलेंगे वो स्कैटर्ड लाइट थी या स्कैटर्ड रेडिएशन था। तो जब स्कैटर्ड रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी या एनर्जी को देखा गया तो वो भी एच न्यू ही रही, ठीक। तो स्टार्टिंग में भी एच न्यू था और लास्ट में भी एनर्जी, यानी एनर्जी में कहीं कोई चेंज नहीं आया। जो लाइट की एनर्जी थी ना तो वो कम हुई ना वो ज़्यादा हुई। तो ऐसी स्कैटरिंग को हमने बोला कि वो रेले स्कैटरिंग थी, ठीक। अब रमन ने क्या ऑब्जर्व किया, जो सीवी, सर सीवी रमन थे, उन्होंने ये ऑब्जर्व किया कि जब ये लाइट इस मॉलिक्यूल से टकराती है तो इसको हमने एच न्यू लिखा, तो या तो ये एनर्जी आ, मतलब लाइट जो है अपनी एनर-, थोड़ा सा एनर्जी जो है मॉलिक्यूल को दे देती है या ये मॉलिक्यूल से ले लेती है। तो जो स्कैटर्ड रेडिएशन होगा या तो उसकी एनर्जी इंक्रीज करेगी या फिर उसकी एनर्जी डिक्रीज करेगी। इसको हम इनइलास्टिक कोलिजन बोलते हैं। और इसी की वजह से हमें दो लाइंस, हमने रमन लाइंस के बारे में पढ़ा था, तो वो कौन-कौन सी लाइन थी, एक हमें मिलती है स्टोक्स लाइन और दूसरी हमें मिलती है एंटी स्टोक्स लाइन, ठीक। तो अगर तो मॉलिक्यूल लाइट ले, लाइट से एनर्जी ले लेगा, अगर लाइट से एनर्जी लेगा तो क्या होगा, लाइट की एनर्जी जो है वो कम हो जाएगी, तो हमें एनर्जी कम वाला जो, अ, स्कैटर्ड रेडिएशन मिलेगा उसकी एनर्जी कम होगी, उसकी वजह से हमें स्टोक्स लाइंस मिलेंगी। और अगर मॉलिक्यूल अपनी एनर्जी लाइट को दे देगा तो लाइट की एनर्जी इंक्रीज कर जाएगी, और लाइट की एनर्जी इंक्रीज करेगी यानी स्कैटर्ड रेडिएशन की एनर्जी जो है वो इंक्रीज कर जाएगी, और उसकी हेल्प से हमें एंटी स्टोक्स लाइंस मिलती हैं। और इसी को हमने एनर्जी लेवल्स में भी समझा था। देखिए कैसे, अगर हमने ये कुछ, अ, एनर्जी लेवल्स बना लिए थे और अगर मैं इनको रोटेशनल लेवल मान के, मान के चल रही हूँ तो J is equal to zero है, ये J is equal to one, ये J is equal to two, ऐसे ही हम J is equal to three कुछ भी मान सकते हैं ऊपर तक, ठीक। तो इनिशियली क्या हुआ, अगर मैं रेले स्कैटरिंग की बात करूँ तो इनिशियली सपोज हमारा मॉलिक्यूल यहाँ पर था, इसने लाइट को एब्जॉर्ब किया, ऊपर गया और ये सिर्फ किसी वर्चुअल लेवल तक गया और फिर वहाँ से तुरंत ये वापस आ गया, ठीक है। तो मैंने तब आपको ये बोला भी था कि हम इसको एब्जॉर्प्शन नहीं कहेंगे क्योंकि ये किसी क्वांटाइज लेवल में नहीं गया, ये वर्चुअल लेवल में गया और वहीं से तुरंत ये वापस भी आ गया। तो जहाँ जितनी लाइट इसने ली थी उतनी ही लाइट इसने स्कैटर्ड कर दी, यानी एनर्जी जो थी लाइट की एक्चुअली जितनी एनर्जी की लाइट इसने ली थी उतनी ही एनर्जी की लाइट को स्कैटर्ड, स्कैटर्ड कर दिया, या जितनी फ्रीक्वेंसी की लाइट इस पर डाली गई थी उतनी ही फ्रीक्वेंसी की लाइट जो है स्कैटर्ड हुई, यानी फ्रीक्वेंसी में या एनर्जी में कहीं कोई चेंज नहीं हुआ। तो और जिस लेवल से गया था उसी लेवल में आया, ये तो मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल जिस एनर्जी लेवल में था उसी एनर्जी लेवल में वापस आया, यानी वो जिस, अ, एनर्जी से रोटेट कर रहा था वो उसी एनर्जी से रोटेट करता रहा लाइट के टकराने के बावजूद भी। तो जो लाइट उसने एमिट की वो सेम फ्रीक्वेंसी की या सेम एनर्जी की लाइट थी। तो ऐसी स्कैटरिंग को हम बोल देते हैं रेले स्कैटरिंग। अच्छा, अगर हम एक दूसरा केस कंसीडर करें, दूसरे केस में हमने क्या किया, ये फिर से हमारे एनर्जी लेवल है, ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है और जे की वैल्यू है, मतलब हम रोटेशनल लेवल की बात कर रहे हैं। तो इनिशियली हमारा मॉलिक्यूल यहाँ पर था, ठीक, वो फिर किसी वर्चुअल लेवल में जाता है, लाइट उस पर पड़ती है, तो लाइट पड़ी और हमने इसको यहाँ पर एच न्यू या एच न्यू ज़ीरो समझ लीजिए, चलिए हमने एच न्यू ज़ीरो बोल दिया इसको, ठीक है, स्टार्टिंग में हमने इसको मान लिया। अब क्या हुआ, ये वर्चुअल लेवल पे गया और तुरंत ये वापस आया, और अगर ये वापस आया सपोज यहाँ पर वापस आ गया, ये आता किस तरह से, ये भी तब मैंने आपको समझाया था कि ये अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन रूल वापस आता है, तो ये यहाँ वापस आया। अब पहले आप देख रहे हैं मॉलिक्यूल की एनर्जी थी ये, ये एनर्जी जो है नीचे से ऊपर की साइड बढ़ रही है, तो J is equal to zero की वैल्यू तो कम होगी एनर्जी की, और J is equal to one में देखिए J is equal to one में ये वापस आया, यानी कि ये यहाँ था पहले और ये अब यहाँ पहुंच गया, यानी इसकी एनर्जी थोड़ी सी बढ़ गई। और तो वो बढ़ी हुई एनर्जी आई कहाँ से, क्योंकि जो लाइट इससे टकराई थी इस लाइट ने अपनी एनर्जी इस मॉलिक्यूल को दे दी। तो जब इस लाइट ने अपनी एनर्जी मॉलिक्यूल को दे दी तो मॉलिक्यूल की एनर्जी तो बढ़ गई और वो हमें दिख भी रही है क्योंकि वो J is equal to, initially वो J is equal to zero में था और फाइनली वो J is equal to one में पहुंचा, यानी लोअर लेवल से, लोअर एनर्जी लेवल से वो हायर एनर्जी लेवल में पहुंचा, इसका मतलब एनर्जी बढ़ी। तो मॉलिक्यूल की तो एनर्जी बढ़ गई और इस जो रेडिएशन था उसकी एनर्जी जो है घट गई, और जो घटी है वो कितनी घटी होगी, वो ये वाले जो ये डिफरेंस था, यानी जीरो और वन लेवल के बीच में जो एनर्जी डिफरेंस था उतनी डिफरेंस उसको हम डेल्टा ई से वहां दिखा रहे थे। ये आप लोगों ने अगर, अ, क्वांटम थ्योरी नहीं देखी है वीडियो तो आप वो जरूर जाके देखिएगा। देखिए अगर आपने वहाँ इस इनिशियल वीडियोस नहीं देखे हैं Raman Spectroscopy के तो आपको यहाँ पर कुछ समझ में नहीं आने वाला है। तो वहाँ पर मैंने बहुत डिटेल में समझाया हुआ, यहाँ तो मैं बिल्कुल शॉर्टकट ले रही हूँ। तो क्या हुआ कि एनर्जी जो डिक्रीज होगी वो इतनी एनर्जी डिक्रीज हो जाएगी रेडिएशन की, तो हम इसको लिख सकते हैं H nu zero minus delta E, ठीक। वहां पर मैंने इसको H nu minus delta E लिखा था, बात एक ही है। एक्चुअली अलग-अलग वीडियोस में मैंने अलग-अलग, अ, इसके नोटेशन ले लिए। देखिए आपको क्या करना है, एक चीज़ मैं आपको यहाँ और बता देती हूँ। ये हमारा सपोज इंसिडेंट रेडिएशन है, ठीक, और ये हमारा स्कैटर्ड रेडिएशन है। तो कहीं कहीं पर क्योंकि मैंने अलग-अलग बुक से, जहाँ पर भी मुझे डो-, जो टॉपिक अच्छा लगता है मैं उस बुक से वो उठा लेती हूँ, तो क्योंकि नोटेशंस अलग-अलग बुक में अलग-अलग दे रखी हैं, इस वजह से हो सकता है न्यू कहीं न्यू डैश, तो कहीं कहीं पर तो इंसिडेंट रेडिएशन मैंने एच न्यू ले रखा है तो स्कैटर्ड एच न्यू डैश लिया हुआ है, यानी अगर इसकी फ्रीक्वेंसी हम न्यू मान रहे हैं तो स्कैटर्ड की हमने न्यू डैश ली है। कहीं कहीं पर ऐसा भी मिलेगा, जैसे आज के वीडियो में, आज के वीडियो में मैंने इंसिडेंट रेडिएशन को एच न्यू जीरो माना है और स्कैटर्ड रेडिएशन को एच न्यू माना है, ठीक है। कहीं कहीं पे ऐसा भी मिलेगा आपको, मैंने श-, शुरू में जब, अ, फर्स्ट वीडियो था उसमें मैंने रमन शिफ्ट के बारे में बताया था, तो वहाँ पर मैंने इसको न्यू आई यानी इंसिडेंट रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी न्यू आई थी, आई फॉर इंसिडेंट, और स्कैटर्ड की थी न्यू एस, तो ये न्यू एस फॉर स्कैटर्ड हो गया। तो ये नोटेशंस जो होंगी, अब चाहे स्कैटर्ड की हो चाहे इंसिडेंट की हो, तो हो सकता है अलग-अलग वीडियो में आपको अलग-अलग देखने को मिले, तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रख लीजिएगा। तो सपोज मैंने यहाँ पर एच न्यू जीरो लिया, जब क्वांटम का मैंने पढ़ाया था वहाँ पर खाली एच न्यू लिखा था, वहाँ पर क्या था, मैंने ये वाला नोटेशन माना था, ये वाला, ठीक है। तो आज हम इसी की बात करें, तो हम ये बात कर रहे थे कि हाँ, जो, जो मॉलिक्यूल की एनर्जी बढ़ेगी और मॉलिक्यूल की एनर्जी बढ़ी तो रेडिएशन की एनर्जी कम होगी, और कितनी कम होगी, जहां पर वो पहले था और जहां अब वो पहुंचा है, दोनों के बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है बस उसी के बराबर तो एनर्जी यहाँ पर कम होगी। भाई जितनी मॉलिक्यूल की एनर्जी बढ़ी कितनी, इतनी तो बढ़ी है, पहले जे इज इक्वल टू ये मैं यहाँ पर था जीरो में और वो पहुंचा वन में, यानी इनिशियली वो यहाँ था, अब वो यहाँ पहुंच गया, तो उसकी एनर्जी इतनी ही तो बढ़ी है, यहाँ से लेके यहाँ तक की तो बढ़ी है, और जितनी एनर्जी ये बढ़ी है उतनी ही तो एनर्जी रेडिएशन की कम होगी, तो ये उतनी एनर्जी हमने रेडिएशन की कम दिखा दी। तो इस तरह से हमें मिल जाती है यहाँ पर स्टोक्स लाइंस, ठीक। और अगर हम एंटी स्टोक्स की बात करें तो एंटी स्टोक्स को हम ऐसे दिखा सकते हैं, सपोज ये J is equal to zero one two three था, फिर से मॉलिक्यूल इनिशियली अगर मैंने मान लिया कि वो यहाँ पर था, सपोज वन लेवल में था, यानी कि फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट हम इसको कह, कह सकते हैं। जो जीरो वाला लेवल होता है उसको हम ग्राउंड स्टेट बोल देते हैं, ऊपर फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट होती है, फिर सेकंड एक्साइटेड स्टेट होती है, इस तरह से हम बोल देते हैं। तो जब रेडिएशन इस पर पड़ेगा तो ये फिर से एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा और फिर यहाँ गया वर्चुअल लेवल में, और वर्चुअल लेवल से फिर अगर ये वापस आया, और वापस अगर आता है ये यहाँ, यानी कि जिस लेवल में था उससे भी नीचे वाले लेवल में चला गया, यानी पहले तो वो हायर एनर्जी पर था, फिर वो लोअर एनर्जी पर आ गया, यानी अब उसकी एनर्जी कम हो गई है। यानी अगर वो पहले बहुत ज-, तेजी से रोटेट कर रहा था तो अब वो थोड़ा सा स्लो रोटेट करेगा आफ्टर ये जो, ये जब इससे ये टकराया होगा, लाइट जब इससे टकराई होगी तो, ठीक है। तो अब जो ये लाइट को एमिट करेगा, क्योंकि इसकी एनर्जी अब पहले के कंपैरिजन में कम हो गई है, तो कम क्यों हुई है, क्योंकि इस केस में क्या हुआ कि मॉलिक्यूल ने अपनी एनर्जी को इस रेडिएशन को दे दिया, और जब मॉलिक्यूल ने अपनी एनर्जी इस रेडिएशन को दे दी तो इस रेडिएशन की एनर्जी बढ़ गई। तो इनिशियली तो इसकी एनर्जी एच न्यू जीरो मानी थी हमने, और बढ़ी कितनी होगी, जो इनका एनर्जी डिफरेंस होगा कि पहले वो वन में था, अब वो जीरो में हो गया है, पहले हायर में था, अब वो कम में हो गया, तो दोनों का जो एनर्जी डिफरेंस रहा होगा वही तो इसकी उतनी एनर्जी तो इसकी बढ़ी होगी, तो वो हमने H nu zero plus delta E मानी थी, ठीक। तो ये इससे हमें कौन सी लाइन मिल रही थी, इससे हमें मिल रही थी एंटी स्टोक्स लाइन, ठीक। तो ये हमने तीन केस यहाँ डिस्कस किए। तो अब हमें इसमें क्या करना है, delta J is equal to अगर हम जीरो बोल रहे हैं तो डेल्टा क्या लिखा है, delta J is equal to अगर हम जीरो बोल रहे हैं, इसका मतलब जे की वैल्यू में कहीं कोई चेंज नहीं हो रहा है, और वो कंडीशन हमें कहाँ मिल रही है, वो कंडीशन हमें यहाँ मिल रही है, क्योंकि यहाँ पर J is equal to zero में था इनिशियली भी और फाइनली भी वो J is equal to zero में पहुंचा। तो इससे हमें मिल जाती है, अ, रेले लाइंस, या इसको हम बोल देते हैं रेले स्कैटरिंग। अब वो कह रहे हैं, सिलेक्शन रूल हमारा क्या बोलता है कि delta is equal to Delta J is equal to हमारा आ रहा है प्लस माइनस टू। तो ये प्लस माइनस टू का क्या मतलब है, इसी को पहले तो हम थोड़ा सा समझेंगे और उसके बाद हम ये समझेंगे हम जो अब कैलकुलेट करने जा रहे हैं एक्चुअली हम वो इस डेल्टा ई की वैल्यू को कैलकुलेट करने जा रहे हैं कि अगर हमें हमारे पास एक बार ये डेल्टा ई की वैल्यू आ जाएगी तो फिर हमें मालूम पड़ जाएगा कि भाई इसकी एनर्जी कितनी हो सकती है। ठीक, तो ये डेल्टा ई हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, अब हम कैलकुलेट कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि अब हमें ये मालूम पड़ गया कि हम रोटेशनल, हाँ, क्योंकि हम Rotational Raman Spectroscopy पढ़ रहे हैं, इसका मतलब जो भी एनर्जी लेवल्स हैं हम रोटेशनल एनर्जी लेवल्स के बारे में बात कर रहे हैं और रोटेशनल एनर्जी लेवल्स की वैल्यू हमें पता है। रोटेशनल एनर्जी की क्या वैल्यू होती है, B J J plus one. ये तो हमने Rotational Spectroscopy में बहुत अच्छे से डिस्कस किया था कि ये एनर्जी हमारी कैसे निकल के आई थी। तो बस हमें इसमें अगर हमें J is equal to zero की वैल्यू निकालनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, बस इस यहाँ पर J की वैल्यू जीरो रखनी है और फिर हमें J is equal to zero की एनर्जी की वैल्यू मालूम पड़ जाएगी। अगर हमें J is equal to one की निकालनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, J की जगह वन रखना है तो फिर से हमें J is equal to one की एनर्जी लेवल की वैल्यू मालूम पड़ जाएगी। तो हमारे पास अगर एनर्जी लेवल की वैल्यू पता होंगी तो हम क्या कर सकते हैं, दोनों के बीच का डिफरेंस निकाल सकते हैं। किसी भी दो एनर्जी लेवल के बीच का डिफरेंस हम निकाल सकते हैं। देखिए अगर हमारा ये लेवल ज़ीरो है, ये लेवल अगर हमारा वन है, तो सपोज हमने ये माना कि अगर इनिशियली मॉलिक्यूल हमारा यहाँ पर था और फाइनली वो यहाँ पहुँचा और हमसे कोई पूछे कि इसके बीच में एनर्जी डिफरेंस कितना है, तो हमारे पास क्या होना चाहिए, हमारे पास ई वन होना चाहिए और हमारे पास ई ज़ीरो, यानी हमारे पास हायर लेवल यानी J is equal to one energy level की एनर्जी की वैल्यू मालूम होनी चाहिए। और हम क्या करते हैं, डेल्टा ई निकाल रहे हैं और डेल्टा ई, डेल्टा मैंने अभी आपको बताया हम चेंज निकालते हैं और चेंज कैसे निकालते हैं कि फाइनल स्टेट में से इनिशियल स्टेट को माइनस करते हैं, यानी कि हमारा मॉलिक्यूल फाइनली कहाँ पहुँचा, किस लेवल पे पहुँचा, उसकी एनर्जी की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए और वो इनिशियली किस लेवल पे था उसकी एनर्जी की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए और वो एनर्जी की वैल्यू हमें यहाँ से निकाल सकते हैं। हम यहाँ से हम J is equal to one की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, J is equal to zero की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। तो जब हमारे पास दोनों एनर्जी की वैल्यू निकल के आ जाएँगी तो दोनों को माइनस कर देंगे, हमारे पास डेल्टा ई निकल के आएगा। तो हम जो क्या कर रहे हैं, हम इसमें अभी डेल्टा ई की वैल्यू को कैलकुलेट कर रहे हैं। तो बस यही इसमें यहाँ पर सब लिखा हुआ है। तो energy of a rotational level in terms of wave number, आपको ये ध्यान हो मैंने Rotational Spectroscopy में ये वेव नंबर की टर्म में भी लिखवाया था और जूल की टर्म में भी एनर्जी लिखवाई थी। तो क्योंकि हम जनरली वेव नंबर की टर्म में ही बात करते हैं स्पेक्ट्रोस्कोपी में, तो हम वेव नंबर यहाँ पर ले ले रहे हैं। तो हमारी क्या एनर्जी थी, B J J plus one centimetre inverse, इसको हमने एप्सिलॉन जे से दिखाया था और मैं यहाँ पर इसको न्यू बार भी लिख सकती हूँ क्योंकि न्यू बार भी तो वेव नंबर है, वेव नंबर की टर्म में सेंटीमीटर इनवर्स का मतलब वेव नंबर है, ठीक है। तो मैं इसको चाहे न्यू बार लिखूं चाहे एप्सिलॉन जे लिखूं, तो हमारी एनर्जी लेवल की वैल्यू जो थी B J J plus one थी। अब ये जो लिखा है डेल्टा, अब हमारा जो सिलेक्शन रूल है delta J plus minus two, तो पहले हम डिस्कस कर लेंगे delta J is equal to plus two. अब delta J is equal to plus two का क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि transition occurs from rotational level J to J plus two. अब देखो इस चीज का भी क्या मतलब है, मैं आपको यहाँ पर ये ये हमारे पास रोटेशनल एनर्जी लेवल्स जो हैं मैंने बना रखे हैं, ठीक। अब देखिए पहला वाला, इस वाले को अगर हम देखें, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जे की वैल्यूज लिखी हुई हैं, तो जे की वैल्यू इसके लिए यहाँ पर जीरो है, ठीक है। इस वाले लेवल के लिए वन है और इस वाले लेवल के लिए टू है। तो जब हम ये कह रहे हैं कि डेल्टा जे की वैल्यू में प्लस टू का चेंज हो रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारी फाइनल वैल्यू है जीरो से लेकर टू जो हम ट्रांजिशन देख रहे हैं, अगर हम इसके लिए डेल्टा जे की वैल्यू निकालें तो देखिए कैसे निकलेगी। फाइनली हमारा molecule J is equal to two में पहुंचा, तो जे फाइनल हमारा हो गया टू, और फिर हम उसमें से माइनस क्या करेंगे, जहां हमारा इनिशियली मॉलिक्यूल था, और इनिशियली हमारा कहां पर था, जीरो में, तो टू माइनस जीरो करके क्या आ गया, टू आ गया आंसर। तो डेल्टा जे प्लस टू का मतलब हुआ कि जे की वैल्यू में प्लस टू से चेंज हो रहा है, और प्लस टू से चेंज होने का मतलब है कि ट्रांजिशन हमारा जीरो से टू हो सकता है, या अगर इनिशियली हमारा मॉलिक्यूल वन में प्रेजेंट है और फिर वो थ्री में पहुंच जाए, भाई ये जीरो है, ये वन है, ये टू है और ये थ्री लेवल है, तो इनिशियली हमारा वन में था, फाइनली वो थ्री में पहुंचा, तो डेल्टा जे की वैल्यू क्या निकल के आएगी, फाइनली हमारा थ्री में पहुंचा, इनिशियली वो वन में था, आंसर हमारा टू निकल के आ गया। या फिर यहाँ पर देख लीजिए, इनिशियली हमारा टू में था, फाइनली वो फोर में पहुंचा, तो फोर में से टू माइनस करेंगे तो टू निकल के आ गया। या फिर इनिशियली हमारा थ्री में था और फिर वो फाइव में पहुंचा, तो फाइव में से थ्री माइनस करेंगे तो टू निकल के, तो डेल्टा जे प्लस टू का मतलब हुआ कि जे की वैल्यू में प्लस टू से चेंज हो रहा है। तो ये जो जितने भी मैंने ग्रीन कलर से दिखाए हैं, ये सब delta J is equal to plus two को शो कर रहे हैं, जितने भी ट्रांजिशंस हैं ये delta J is equal to plus two को शो कर रहे हैं। अब हमें क्या करना है, हमें एनर्जी डिफरेंस निकालना है दोनों के बीच का, क्योंकि सिलेक्शन रूल हमारा ये कह रहा है कि डेल्टा जे की वैल्यू में प्लस टू से चेंज हो रहा है। तो हम कैसे निकाल सकते हैं, अगर हमें J is equal to two के लिए एनर्जी की वैल्यू मिल जाए और J is equal to zero के लिए एनर्जी की वैल्यू मिल जाए, तो हम क्या कर सकते हैं कि ई टू में से ई जीरो को माइनस कर सकते हैं। या जैसे मैंने अभी बताया कि अभी जो हमने लिखा हुआ है कि J से J plus two में पहुंच गया, तो J से J plus two में पहुंचने का क्या मतलब है, हम इसको इसी वाली को हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि ये J plus two minus J, यानी J की वैल्यू को हमने जीरो पुट किया और यहाँ पर भी J की वैल्यू को हमने जीरो पुट किया, तो आंसर हमारा यहाँ पर टू आ गया। तो J से J plus two जाने का मतलब है कि उन, जो J की वैल्यू है उसमें सिर्फ प्लस टू से चेंज होना, तो E2 से जीरो हो गई है, ठीक है। या हम J इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, हमने जो ट्रांजिशन दिखाया है कि हमारा जो ट्रांजिशन है वो वन से थ्री हो रहा है, तो वन से थ्री हो रहा है तो हम E three minus E one रख सकते हैं। तो अब की बार J की वैल्यू हमने वन पुट करी तो ई वन हो गया, और इस वाले फॉर्मूले में J की वैल्यू वन पुट करेंगे तो हमारा थ्री हो गया, तो E three minus E one भी निकाल सकते हैं। तो बस हमें J is equal to मतलब delta J is equal to plus two का मतलब मैंने आपको ये समझाया कि ये क्या होता है, ठीक। और हमने J plus two rule का यहाँ पर क्या मतलब, ट्रांजिशन का क्या यहाँ पर क्या मतलब होगा, तो यहाँ पर ये मतलब हो गया कि जब हम ये जो ट्रांजिशन मैंने आपको दिखाया था, यहाँ पर ये ट्रांजिशन इस तरह से होगा कि अगर ये मैंने फिर से लेवल बनाए हैं, ये j is equal to zero है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। तो इनिशियली अगर हमारा मॉलिक्यूल ज़ीरो में है तो जब वो वापस आएगा किसी वर्चुअल लेवल से में जाकर, जब वो वापस आएगा तो वो j is equal to two में वापस आएगा। ये हमारा सिलेक्शन रूल कहता है। इसको हम कहते हैं कि सिलेक्शन रूल के अकॉर्डिंग ही मॉलिक्यूल वापस आता है। क्वांटम केमिस्ट्री, क्वांटम जब मैंने थ्योरी समझाई थी तब मैंने आपको ये बात बोली भी थी कि जो ये मॉलिक्यूल हमारा स्कैटर्ड रेडिएशन जो हम, मतलब मॉलिक्यूल जब रेडिएशन से टकराता है और वर्चुअल लेवल में जाता है, उसके बाद जब वो वापस आता है तो वो किस एनर्जी लेवल में वापस आएगा, ये सिलेक्शन रूल पर डिपेंड करता है। तो इनिशियली क्योंकि जीरो पे था तो अब वो टू में वापस आएगा, क्योंकि हमारा जो सिलेक्शन रूल ये कहता है कि जे की वैल्यू में सिर्फ प्लस टू से या माइनस टू से, अभी हम प्लस टू की बात कर रहे हैं तो इसलिए मैं बता रही हूँ कि ये टू में वापस आएगा। अगर इनिशियली हमारा मॉलिक्यूल वन में होता तो फिर वो थ्री में वापस आता, ठीक है। इनिशियली अगर हमारा मॉलिक्यूल टू में होता तो फिर वो फोर में वापस आता, तो सिलेक्शन रूल के अकॉर्डिंग वो वापस आ रहा है। चलिए, तो ये वापस आने की बात हुई। अब हमें निकालनी है वैल्यू, डिफरेंस निकालना है दोनों एनर्जी लेवल का, क्योंकि हमें एनर्जी चेंज देखना है। तो हमने डेल्टा एप्सिलॉन लिख दिया इसको, और या फिर हम इसको डेल्टा न्यू बार भी लिख सकते हैं, क्योंकि न्यू फ्रीक्वेंसी जो वेव नंबर में कितना डिफरेंस आ रहा है, तो डिफरेंस हम हमेशा डेल्टा से शो करें। तो वही जैसे मैंने ई जे प्लस टू लिखा था, यहाँ पर एप्सिलॉन, एप्सिलॉन का मतलब होता है हम सेंटीमीटर इनवर्स में बात कर रहे हैं, ई का मतलब होता है हम जूल में बात कर रहे हैं, बस इतना सा डिफरेंस है दोनों के बीच में। और मैंने आपको ये बताया हुआ अभी है कि जूल से अगर आपको सेंटीमीटर इनवर्स में कोई चीज़ चेंज करनी है तो आपको सिर्फ इतना करना पड़ेगा, उसे एच सी से डिवाइड करना पड़ेगा। और सेंटीमीटर इनवर्स को अगर आपको जूल में चेंज करना है तो आपको एच सी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ठीक है, हमारा ये हुआ। अब हमें डिफरेंस निकालना है जे प्लस टू से जे का, तो हम ये जनरल निकाल रहे हैं बिल्कुल। तो अब हम क्या करेंगे, हमें एप्सिलॉन जे की वैल्यू तो पता ही है, B J J plus one, तो ये तो हमने एप्सिलॉन जे की वैल्यू रख दी B J J plus one. यहाँ पर हमें जे प्लस टू यानी कि इस वाले फॉर्मूले में हमें जे की जगह जे प्लस टू रखना है। तो हमने क्या करा, यहाँ पर बी के बाद जे लिखा हुआ है, ये जो हमारा एनर्जी का फॉर्मूला है, बी के बाद हमारा जे लिखा है, तो हम अब जे की जगह जे प्लस टू लिखेंगे, तो हमने यहाँ जे प्लस टू लिख दिया। फिर फॉर्मूले में अंदर ब्रैकेट, तो हमारा ब्रैकेट आया और ब्रैकेट में फिर से जे लिखा हुआ है, तो हमें फिर से जे प्लस टू लिखना है, तो हमने जे प्लस टू लिखा और जे प्लस वन है क्योंकि यहाँ पर, तो हमने वन को यहाँ पर लिख दिया। तो ये पूरा हमारा जे प्लस टू की वैल्यू हो गई। तो फिर हमने इसको क्या करा, जे प्लस टू तो एज it is ही रहा, ये कितना हो गया जे प्लस थ्री हो गया और minus B J J plus one हमारा रहा। अब क्या करेंगे, जे प्लस टू और जे प्लस थ्री को आपस में मल्टीप्लाई करना है। तो देखिए इस जे को जब हम इस जे से मल्टीप्लाई करेंगे तो जे स्क्वायर हो जाएगा, वो यहाँ पर आ गया। फिर इसी जे को हम इस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री जे हो जाएगा। फिर इस टू को हम इस जे से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू जे हो जाएगा। इस टू को इस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स हो जाएगा। ठीक है, फिर माइनस बी हमने ऑलरेडी कॉमन ले लिया है, ये बी तो यहाँ पर भी था, बी हमारा यहाँ भी है, तो हमने बी को बाहर कॉमन निकाल लिया। अब अंदर क्या बचेगा, जे और जे प्लस वन, तो जे को इस जे से मल्टीप्लाई करेंगे तो जे स्क्वायर हो जाएगा और इस जे को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो जे आएगा, और क्योंकि माइनस साइन, क्योंकि हम ब्रैकेट खोल के चल रहे हैं तो ये माइनस साइन यहाँ पर लग जाएगा। ठीक, अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, ये जे स्क्वायर से, ये क्योंकि प्लस का जे स्क्वायर है, ये माइनस का जे स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ये three plus two five J हो जाएंगे और फाइव जे में से हमने ये जे माइनस कर देना है तो फोर जे बचेगा, तो हमारा फोर जे आ गया, बी हमारा एज इट इज लिखा हुआ है और ये सिक्स हमारा एज इट इज आ गया। तो ये जो एनर्जी डिफरेंस है ये जनरल एनर्जी डिफरेंस है। आपको चाहे तो जीरो टू टू के बीच में एनर्जी डिफरेंस निकालना हो, चाहे वन टू थ्री के बीच में निकालना हो, ठीक है, और चाहे आपको टू टू फोर, इसी तरह से आप आगे बढ़ते चले जाएं, इस तरह से एनर्जी डिफरेंस निकालना है तो बस आपने ये वाली वैल्यू रखनी है और इसमें जे की लोअर वैल्यू रखनी है। ये चीज बेटा ध्यान रखना, जे की लोअर वैल्यू रखनी है। अगर आप जीरो टू टू ट्रांजिशन देख रहे हैं तो यहाँ पर जे की लोअर वैल्यू रखेंगे तो आपको जीरो टू टू के बीच में डेल्टा ई की वैल्यू मिलेगी। वन टू थ्री देख रहे हैं, और मैं आपको यहाँ बता भी देती हूँ क्या वैल्यू आएगी। देखिए अगर हम जीरो टू टू करेंगे और आप यहाँ पर जे की वैल्यू जीरो रखेंगे तो फोर इंटू जीरो तो जीरो हो जाएगा, क्या बचेगा, खाली सिक्स बी। तो जीरो टू टू जब हम ट्रांजिशन करते हैं तो मैं इसको एक बार पूरा ऐसे सॉल्व भी करके दिखा देती हूँ आपको। ये फोर इंटू जीरो प्लस सिक्स, ठीक, आंसर क्या आ जाएगा, सिक्स बी। फिर वन टू थ्री अगर हमें ट्रांजिशन, हमारा फॉर्मूला यही रहेगा, बस जे की लोअर वैल्यू रखनी है। वन टू थ्री अगर हमें ट्रांजिशन देखना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर रखा हमारा बी, फिर हम क्या कर रहे हैं फोर इंटू वन रखेंगे क्योंकि हमारी लोअर वैल्यू वन है, फिर प्लस सिक्स, अब की बार क्या हुआ, फोर वन जा फोर प्लस सिक्स, ये हो जाएगा हमारा टेन बी। ठीक, इसी तरह से आपको आगे भी वैल्यू निकाल सकते हैं। अब की बार हम टू से फोर का ट्रांजिशन देख रहे हैं तो टू से फोर के ट्रांजिशन में हमने क्या करा, यहाँ पर टू लिख दिया और प्लस सिक्स लिखा, फोर टू जा एट और एट और सिक्स कितना हो गया, फोर्टीन बी, ये फोर्टीन बी। तो इस तरह से आप आगे की भी ट्रांजिशन निकाल सकते हैं। तो आप कोई भी ट्रांजिशन निकालेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर आपकी वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी आपकी एटीन बी। ठीक, और आप इनमें देख रहे हैं ये जो हमारी फर्स्ट लाइन मिल रही है हमें, ये ट्रांजिशन से मिल रही है। अभी मैं इसको आप थोड़ा सा और डिटेल में समझाऊंगी, अभी तो आप ये समझ लीजिए कि ये जो वैल्यू मैंने लिखी है ये है, और सिक्स बी और टेन बी के बीच में डिफरेंस अगर आप देखेंगे तो फोर बी का है, टेन बी और फोर, फोर्टीन बी के बीच में डिफरेंस देखेंगे तो फोर बी का है, फोर्टीन और एटीन के बीच में डिफरेंस देखेंगे तो भी हमारे पास फोर बी का डिफरेंस मिल रहा है। अच्छा, अब इसी को आगे देख लेते हैं और क्या लिखा हुआ है। अब जैसे हमने J is equal, delta J is equal to plus two के लिए वैल्यू निकाली, ऐसे ही हम delta J is equal to minus two के लिए भी निकाल सकते हैं और दोनों की वैल्यू जो है वो सेम निकलेगी, न्यूमेरिकल वैल्यू सेम होगी, सिर्फ प्लस और माइनस का डिफरेंस है। और वो भी क्यों है, क्योंकि अब की बार जब हमारा मॉलिक्यूल, देखिए delta J is equal to minus two हमें कब मिलेगा, हमने अपना मॉलिक्यूल, मैं एक बार पेन ले लेती हूँ, हमने क्या किया कि अपना मॉलिक्यूल था हमारा, सपोज ऐसे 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 बना दिया, ठीक है, ये ज़ीरो है, J is equal to one है, फिर टू है, थ्री था, फोर, ये है फोर। अब इनिशियली सपोज, क्योंकि हम ये कह रहे हैं हमें माइनस टू शो करना है, तो इनिशियली हमारा मॉलिक्यूल जो था वो हम J is equal to two में मान ले रहे हैं, ठीक है, वो ऊपर गया, वर्चुअल लेवल में गया, फिर वो वापस, ये रेडिएशन लेने के बाद, ठीक है, अब जब वो वापस आएगा तो वो यहाँ J is equal to zero में आएगा। तो अब क्या है, पहले एनर्जी हमारी ज़्यादा थी और अब वो कम हो गई है, तो अगर वो अब कम हो गई है, ज़्यादा से कम हुई है, इसका मतलब एनर्जी निकली है, तो जो एनर्जी निकली है यानी रिलीज्ड हुई है, और रिलीज एनर्जी को हम हमेशा माइनस साइन के साथ दिखाते हैं, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जब हमने डिस्कस किया था तो एनर्जी एब्जॉर्ब हुई थी, क्योंकि हमारा इनिशियल मॉलिक्यूल जो था वो लोअर लेवल में था और फाइनली वो हायर लेवल में पहुंचा, यानी एनर्जी इंक्रीज हुई, और इंक्रीज एनर्जी यानी एब्जॉर्ब हुई, और एब्जॉर्ब्ड एनर्जी को हम पॉजिटिव साइन के साथ दिखाते हैं। तो यहाँ पर ये नेगेटिव साइन जो आएगा वो सिर्फ इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर एनर्जी जो है वो रिलीज हुई है, ठीक है। तो हमारे पास वैल्यू वही निकल के आएगी, फोर जे, ये, अ, B four J plus, अ, सिक्स करके ही आएगी, लेकिन ये माइनस में आई है क्योंकि एनर्जी माइनस टू हमारा कैसे होगा। देखो माइनस टू के लिए भी मैं आपको ये ट्रांजिशन मैं यहाँ दिखा देती हूँ। माइनस टू हमारा किस वजह से आया था, क्योंकि अगर हमारा इनिशियली यहाँ पर देखिए टू पर था, फाइनल पहुंचा जीरो में, ठीक है। अब इनिशियली तो हमारा टू पे था, फाइनल पहुंच, और हमें फाइनल में से इनिशियल माइनस करना होता है, तो फाइनल जीरो पे था और इनिशियली हमारा मॉलिक्यूल जो था वो टू में था, तो आंसर क्या आ जाएगा, माइनस टू, ठीक है। इस वाले ट्रांजिशन को देख लीजिए, इनिशियली ये थ्री पे था तो हम थ्री यहाँ लिख देंगे माइनस, और फाइनल कहाँ पहुंचा, वन में, तो ये वन माइनस थ्री हो गया, तब भी, भी हमारा माइनस टू आ जाएगा। तो इसी तरह से बाकी सारे ट्रांजिशन, ये यहाँ पर इनिशियली फोर में था और फाइनली ये टू में आ गया, तो टू माइनस फोर करेंगे, तो ये जो है कैसे आ रहा है, हायर लेवल से लोअर लेवल में आ रहा है, यानी एनर्जी पहले ज़्यादा थी अब कम हो रही है, तो इसका मतलब एनर्जी निकल रही है, और एनर्जी निकल रही है इसलिए वैल्यू जो है हमारी माइनस में आ रही है। तो ये जो यहाँ जो दिखाए हुए हैं हमने, ये जो रेड कलर से दिखाए हैं, ये delta J is equal to minus two को शो कर रहे हैं, ठीक। अब हम आ जाते हैं वाइ-, वापस से अपने यहीं पर, तो ये वैल्यू मैंने जो माइनस में जो दोनों का एनर्जी डिफरेंस है वो हमारा माइनस में आएगा, सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यू हमारी जो है सेम रहेगी। अब इन्हीं दोनों रिजल्ट्स को अगर हम एक साथ लिखेंगे, इक्वेशन वन जो हमारी plus B four J plus six आई थी और इक्वेशन टू जो हमारी minus B four J plus six आई है, तो wave numbers of lines obtained in the Raman spectrum will be given by, तो हमारे पास ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला बेटा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखना।
ठीक। तो nu bar is equal to nu zero. Nu bar क्या है, जो स्कैटर्ड रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी है in terms of wave number, ठीक है। और न्यू जीरो क्या है, जो इंसिडेंट रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी है in terms of wave number. और delta wave num-, delta nu bar क्या हो गया, दोनों एनर्जी लेवल के बीच का difference in terms of wave number, ठीक। तो ये हम कुछ दोनों को एक साथ लिख सकते हैं कि nu bar is equal to nu zero. अब ये आया कैसे, हम अभी क्या बता रहे थे आपको, ये देखो यहां पर हमने क्या लिखा था कि ये वैल्यू या तो हमारी H nu zero minus delta E आ रही थी या ये H nu zero plus delta E आ रही थी। एक बार मैं फिर से इसको लिख, एक बार मैं इसको पूरा इरेज कर देती हूँ जरा, फिर आपको देखो यहाँ मैं समझा दे रही हूँ एक बार के लिए। हमने क्या किया कि एक बार लिया हमने, अरे यार क्या है, पेन कहाँ गया, ये रहा। तो हमने ये लिया कि H nu zero minus delta E लिया, ठीक। ये वैल्यू बेटा जूल में है, ठीक। अब अगर हमें इसे वेव नंबर की टर्म में लिखना है तो हम क्या कर रहे हैं, डेल्टा ई को तो हमने वेव नंबर में ही निकाला है, तो वो जो हमारी वैल्यू आ रही है B J four, B J B four J plus six करके जो आ रही है वो वैल्यू तो हम यहाँ लिख ही देंगे, वो तो वेव नंबर की टर्म में ही है तो इसे तो हमें चेंज करना नहीं है। लेकिन ये वैल्यू को हमें वेव नंबर में लिखना है, ये जूल में लिखी हुई है। तो अब अगर हमें, अ, जूल में लिखी है और हमें वेव नंबर यानी सेंटीमीटर इनवर्स, सेंटीमीटर इनवर्स में अगर हमें इसे चेंज करना है तो हमें एच सी से डिवाइड करना पड़ेगा। एच सी से हमने इसको डिवाइड कर दिया तो एच से एच कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ क्या बचेगा, न्यू अपॉन सी बचाइए, और न्यू अपॉन सी क्या होता है, न्यू बार ही तो लिखते हैं हम इसको। न्यू बार मतलब सेंटीमीटर इनवर्स लिख रहे हैं, और सेंटीमीटर इनवर्स भी देख लो कैसे लिख रहे हैं। न्यू क्या है, हमारी फ्रीक्वेंसी है, चाहे हम उसको न्यू जीरो बोल रहे हैं, न्यू बोल रहे हैं, एक ही बात है, फ्रीक्वेंसी की बात कर रहे हैं। और फ्रीक्वेंसी हमारी हर्ट्ज में होती है या सेकंड इनवर्स में होती है, तो मैं इसको सेकंड इनवर्स में लिख दे रही हूँ। सेकंड इनवर्स मतलब सेकंड की पावर में माइनस वन लिखना है हमें। अपॉन क्या है, सी। सी क्या है, वेलोसिटी ऑफ लाइट। और वेलोसिटी ऑफ लाइट हम कैसे लिखते हैं, या तो मीटर पर सेकंड लिखते हैं या सेंटीमीटर पर सेकंड लिखते हैं। तो अगर मैं इसको सेंटीमीटर पर सेकंड लिखूं तो सेंटीमीटर पर सेकंड का मतलब क्या हो गया, सेंटी सेकंड इनवर्स। भाई हम इसको ऐसे तो लिखते हैं, मेरा पेन जो है चलना बंद हो गया ये शायद। देखें ये सेंटीमीटर और पर सेकंड ऐसे लिखा मैंने, और ये सेकंड को जब मैं ऊपर ले जाऊंगी तो सेकंड की पावर माइनस वन हो जाएगा, तो सेंटीमीटर सेकंड माइनस वन हुआ, सेकंड माइनस वन से ये सेकंड इनवर्स जो है कैंसिल हो गया, और जब ये सेंटीमीटर ऊपर जाएगा तो ये सेंटीमीटर इनवर्स बन जाएगा। तो इसलिए हम ये कह रहे हैं कि जो ये न्यू अपॉन सी है इसे हम न्यू बार की टर्म में, अरे ये न्यू बार की टर्म में लिख सकते हैं, यानी कि ये वैल्यू जो थी हमारी वो सेंटीमीटर इनवर्स हो गई। तो हमने क्या करा, बस इसे सी से मल्टीप्लाई कर दिया। तो अब यही वाली वैल्यू को हम कैसे लिख सकते हैं, तो हमारी जो इंसिडेंट रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी हमने तो न्यू जीरो मानी थी, ठीक है, उसमें या तो हम माइनस या फिर हम प्लस डेल्टा ई तो कर रहे हैं, यहाँ पर H nu zero minus delta E था स्टोक्स लाइन के केस में, और एंटी स्टोक्स में हम प्लस डेल्टा ई कर रहे थे। तो एच न्यू जीरो की जगह तो मैं इसको बार में लिख सकती हूँ, ठीक है, ये तो न्यू बार हो गया हमारा सेंटीमीटर इनवर्स की टर्म में, ठीक है। और ये क्या चीज़ थी, ये स्कैटर्ड रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी थी। तो स्कैटर्ड रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी हमारी क्या निकली थी, जो हमने न्यू की टर्म में हमने ले रखी थी, तो न्यू बार वेव नंबर की टर्म में हमें लिखना है। तो ये जो हमने जो अभी डिफरेंस निकाला, वो एक्चुअल में हम डिफरेंस निकालने के बाद इसको रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी में ही तो हम इसको प्लस या माइनस कर रहे थे, तो बस हमने वो इंसिडेंट रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी में प्लस या माइनस कर दिया। तो ये जो हमारा निकल के आया वो हमारा इन्हीं सब दोनों फॉर्मूला में हमने इसको पुट किया था, इसी वजह से यहाँ पर हम जो लिख रहे हैं वो, और ये हम अभी तो मैं जो डेल्टा ई बोल रही थी, हम उसको डेल्टा ई ना लिख कर डेल्टा न्यू इनवर्स, क्योंकि वो, अ, न्यू इनवर्स कह रही हूँ, न्यू बार की टर्म में भी लिख सकते हैं। तो हमने बस ये डेल्टा न्यू बार जो था वो हमारा यहाँ पर B J four plus six निकल के आया, वो प्लस या माइनस हम इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो न्यू जीरो थी वो रिप्रेजेंट कर रही है wave number of Rayleigh line, Rayleigh line कह लीजिए, या जो लाइट हमने डाली, क्योंकि इंसिडेंट लाइन और रेले लाइन दोनों की फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी तो सेम रहेगी, क्योंकि दोनों की फ्रीक्वेंसी कहीं कोई चेंज तो आया ही नहीं था। तो न्यू जीरो तो रेले, रेले लाइन को रिप्रेजेंट कर रही है, और जो नेगेटिव साइन है वो क्या कर रहा है, gives the line with lower wave numbers, और इसको हम क्या कह देते हैं, स्टोक्स लाइंस। ये मैंने आपको बताया था, हमारे जो, अ, वेव, अ, जो हमारा स्पेक्ट्रम, Raman Spectrum होता है, उसमें रेले लाइन से जो लोअर फ्रीक्वेंसी पर लाइट मिलती है, जो लाइंस मिलती हैं, उनको हम स्टोक्स लाइंस बोल देते हैं। और क्योंकि हमें न्यू जीरो में से माइनस करना है, लोअर वेव नंबर तो तभी मिलेगा जब हम रेले लाइन में से, रेले लाइन की फ्रीक्वेंसी में से माइनस करेंगे। तो इसलिए जो अगर हमें स्टोक्स लाइंस की फ्रीक्वेंसी निकालनी है, ये न्यू बार को अगर मैं स्टोक्स कर दूं तो ये न्यू जीरो बार माइनस साइन लगा, लगाना पड़ेगा। और अगर हम पॉजिटिव साइन ले रहे हैं, मतलब इस वाले इक्वेशन में जो हमने ये वाली इक्वेशन ली है बेटा, ये जो प्लस माइनस लिखा है, तो प्लस साइन तो इसमें इंडिकेट कर रहा है हायर वेव नंबर को, और हायर वेव नंबर हमें एंटी स्टोक्स लाइंस मिलती हैं, तो प्लस साइन के साथ लिख सकते हैं एंटी स्टोक्स लाइन के लिए, और माइनस साइन के साथ लिख सकते हैं हम स्टोक्स लाइंस के लिए। तो यहाँ से हमें from equation 3 it may be seen that for J is equal to 0, nu bar is equal to nu bar 0 plus minus six B. अब आप देख रहे हैं पहली जो हमने 0 टू 2 ट्रांजिशन निकाला था उसके लिए हमें लाइन जो मिली थी वो सिक्स बी पर मिली थी। अभी अभी मैंने आपको कैलकुलेट करके भी दिखाया था, ये देखिए यहाँ पर कैलकुलेट किया था ना हम लोगों ने, ये वाला जो फर्स्ट था ये हमारा 0 टू 2 ट्रांजिशन के लिए, तो हमें सिक्स बी पर मिली थी। तो वही यहाँ पर इसमें लिखा हुआ है कि जो हमारी फर्स्ट स्टोक्स और एंटी स्टोक्स लाइंस होती हैं वो होती हैं will be at separation of six B from the Rayleigh line, यानी रेले लाइन से हमें सिक्स बी कम पर मिलेगी स्टोक्स लाइंस और सिक्स बी ज्यादा पर मिलेगी एंटी स्टोक्स लाइंस। और दो लाइंस के बीच का सेपरेशन, चाहे वो स्टोक्स लाइंस हो चाहे एंटी स्टोक्स लाइंस हो, वो फोर बी मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये भी मैंने आपको भी बताया यहाँ पर कैलकुलेट करके कि पहली, पहला जो ट्रांजिशन हमें मिला वो जीरो टू टू का था, वहां पर वैल्यू थी सिक्स बी, वन टू थ्री के लिए ट्रांजिशन मिला टेन बी, यानी सेकंड लाइन हमें टेन बी पर मिलेगी। तो दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, टेन में से अगर आप सिक्स माइनस करेंगे तो फोर बी मिलेगा।
थर्ड लाइन हमें जो टू और फोर ट्रांजिशन के लिए मिल रही है वो फोर्टीन बी पर मिल रही है। तो थर्ड लाइन हमारी टेन से लेकर फोर्टीन के बीच का डिफरेंस, फोर्टीन में से टेन को माइनस कर लेंगे तो फोर भी निकलेगा। देखिए इसको हम स्पेक्ट्रम से बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तो जो ये चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं, यहाँ मैं एक बार फिर से आपको पहले तो मैं इरेज कर देती हूँ ये सब कुछ। अब हम ले लेते हैं इसमें पेन। तो अब तो जो हम यहाँ फर्स्ट लाइन को दिखा रहे हैं बेटा, ये जो फर्स्ट लाइन है हमारी स्टोक्स लाइंस जो मिल रही हैं, इसके लिए हम क्या लिख सकते हैं कि ये तो हमने मान लिया था हमारा ये रेले लाइन जो है हमारी न्यू जीरो पर है, ठीक है। और न्यू जीरो से हम क्या कर रहे हैं, जब पहले जा रहे हैं, क्योंकि हमारी जो फ्रीक्वेंसी है वो इधर की साइड जो है यहाँ पर हमने दिखा रखी है वो इंक्रीजिंग है, इधर की साइड कम है और इधर की साइड हमारी ज़्यादा है, ठीक है। तो इधर की साइड अगर कम है तो जितनी भी ये ग्रीन लाइन मिलेंगी ये न्यू जीरो माइनस जो भी हमने अभी वैल्यू निकाली थी, क्या निकाली थी हमने, B four J plus six, इधर वाली जितनी भी वैल्यूज हैं वो इस पर हैं। और हमें क्या करनी है, अगर हमें ये निकालना है कि फर्स्ट लाइन हमें किस पर मिली, तो हमें इसमें जे की जो है लोअर वैल्यू और कौन से ट्रांजिशन के लिए हम देख रहे हैं, तो पहला ट्रांजिशन क्या हो सकता है, ये वाला जीरो टू टू। तो हमें क्या करना है, जे की वैल्यू को सिर्फ जीरो पुट करना है। तो जैसे ही हम जे की वैल्यू को जीरो पुट करेंगे इसका आंसर सिक्स बी आ जाएगा। तो यानी जो फर्स्ट लाइन हमें मिलेगी वो new zero minus six B पर मिलेगी। तो ये जो पहली लाइन हमें मिली है वो न्यू जीरो से सिक्स बी कम मिली है, तो इसलिए ये डिफरेंस जो है हमारा वो सिक्स बी है, ठीक है। फिर हम इस दूसरे ट्रांजिशन को देखते हैं। दूसरा ट्रांजिशन हमारा कहाँ से कहाँ हुआ, वो वन से लेकर थ्री पर हुआ। तो अब की बार हम जे की वैल्यू को वन रखेंगे यहाँ पर। तो जब हम जे की वैल्यू को वन रखेंगे तो हमें सेकंड लाइन जो मिलेगी वो new zero minus ten B पर मिलेगी। तो ये जो वैल्यू है हमारी सेकंड लाइन, ये new zero minus ten B है, यानी यहाँ तक हम देख रहे हैं ये न्यू इससे टेन बी कम है। तो जब ये यहाँ से यहाँ तक का डिफरेंस हमारा टेन बी है और यहाँ से यहाँ तक का डिफरेंस हमें मालूम पड़ गया कि वो सिक्स बी है, तो ये जो डिफरेंस बचा ये कितना बचा, ये फोर बी तो बचा। तो ये हमें फोर बी पर ये जो डिफरेंस दिखा रखा है वो सिर्फ फोर बी का है, लेकिन यहाँ से यहाँ तक का अगर हम देखें कितनी फ्रीक्वेंसी हमारी कम हुई है तो new zero minus ten B कम हुई है। फिर हम अगर देखें कि थर्ड लाइन हमें कहाँ मिलेगी, जो, जो थर्ड ट्रांजिशन होगा उसी के अकॉर्डिंग हमें थर्ड लाइन मिलेगी। तो थर्ड ट्रांजिशन हमारा टू से शुरू हुआ है, तो यानी अगर हम यहाँ पर जे की वैल्यू को टू रख देंगे तो हमारी थर्ड लाइन हमें new zero minus fourteen B पर मिलेगी। तो ये जो थर्ड लाइन मिली है तो यहाँ से यहाँ तक का डिफरेंस ये हमारा फोर्टीन बी है, और हम यहाँ से यहाँ तक का डिफरेंस पहले ही देख चुके हैं वो टेन बी है, तो जो बचेगा वो खाली फोर बी बचेगा। तो इस तरह से हम यहाँ पर बाकी सारी स्टोक्स लाइंस के लिए भी देख सकते हैं। तो ये जो एक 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 ट्रांजिशन है वो सब पहली ये सब लाइंस हमें देखने को मिलती है। तो फर्स्ट स्टोक्स लाइंस का डिफरेंस न्यू जीरो से या रेले लाइन से सिक्स बी का होता है। और बाकी सारी स्टोक्स लाइंस जो होती हैं आपस में अगर हम स्टोक्स लाइंस का डिफरेंस देखें वो सिर्फ फोर बी का होता है। ठीक यही एक्सप्लेनेशन हम एंटी स्टोक्स लाइंस के लिए भी बोल सकते हैं, बस यहाँ पर डिफरेंस क्या हो जाएगा, यहाँ पर होगा कि ये पहली लाइन जो हमें मिलेगी यानी इस वाले ट्रांजिशन के लिए वो nu zero plus six B पर मिलेगी, तो न्यू जीरो से सिक्स बी ज्यादा है इसकी फ्रीक्वेंसी, तो इसलिए फर्स्ट एंटी स्टोक्स लाइंस भी हमें सिक्स बी पर मिली। सेकंड स्टोक्स लाइंस यानी ये वाली जो स्टोक लाइन है, सॉरी एंटी स्टोक्स लाइंस मैं उल्टा बोल दे रही हूँ, तो ये सेकंड ट्रांजिशन के अकॉर्डिंग मिलेंगी। इस वाले ट्रांजिशन के अकॉर्डिंग हमें ये सेकंड वाली लाइन जो है देखने को मिलेगी, और ये किस पर मिलेगी, ये nu zero plus ten B पर मिल जाएगी। और जब यहाँ से यहाँ तक का डिफरेंस हमारा टेन बी है और ये डिफरेंस हमें मालूम पड़ गया सिक्स बी है, तो कितना बचा फोर बी। जो, जो एक्सप्लेनेशन हमारी यहाँ थी वही एक्सप्लेनेशन यहाँ पर है। डिफरेंस सिर्फ इतना है कि ये न्यू जीरो माइनस पर मिल रही है, ये न्यू जीरो प्लस पर मिल रही है, और ये हम, अ, उसी से निकाल रखे हैं जो हम रमन शिफ्ट, एक्चुअल में ये सब क्या निकल रही है, जो सिक्स बी टेन बी ये सब क्या है, इधर की साइड ये रमन शिफ्ट है। रमन शिफ्ट क्या कि ओरिजिनल जो हमारी वैल्यू थी, रेले वैल्यू जो थी हमारी या इंसिडेंट लाइट की जो फ्रीक्वेंसी थी, उससे बाकी लाइंस का कितना शिफ्ट हुआ है, तो वो वही शिफ्ट हम यहाँ पर निकाल रहे हैं। तो बस इधर की साइड माइनस में और इधर की साइड ये प्लस में है। तो बस ये सब कुछ था Rotational Raman Spectrum के बारे में, जिसको कि मैंने आज एक्सप्लेन किया। बाकी अगर आपको कुछ ना समझ में आए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.